हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग Rossari Biotech IPO ये लिमिटेड के बारे में देखेंगे और इसका रिव्यू देखेंगे कि ग्रे मार्केट में, जो कि हम लोग जिसको डब्बा मार्केट भी बोलते हैं, तो उस डब्बा मार्केट में इसका प्राइसेस और प्रीमियम्स क्या चल रहे हैं वो आज हम लोग इसमें देखेंगे। तो देखिए, यहाँ पे हम लोग का आईपीओ ओपन हुआ था तेरह तारीख को, उसके बाद आईपीओ क्लोज़ हो गया था फिफ्टींथ को। यहाँ पे सारा डिटेल एक बार रिव्यू आप लोग कर लीजिए। अप्रोक्स फाइव हंड्रेड रुपीज़ करोड़ का ये आईपीओ साइज़ था। उसके बाद इसका फेस वैल्यू था दो रुपये पे और ये यहाँ पे जो प्राइस बैंड इसका था चार सौ तेईस रुपये पे था। चार सौ तेईस से चार सौ पच्चीस के बीच में इसका अलॉटमेंट होना था और उसके बाद लिस्टिंग इसका B S E N S E दोनों में है। यहाँ पे रिटेल पोर्शन आप एक मेन बात यहाँ पे ध्यान में रख लीजिए कि रिटेल पोर्शन इसमें फिफ्टी परसेंट इसमें ये अ, अ, इसको सब्सक्राइब करके रखा गया था, मतलब कि फिफ्टी परसेंट इसका रिटेल इन्वेस्टर के लिए अलॉट किया गया था। उसके बाद इक्विटी के शेयर्स अगर हम लोग देखने जाएं तो इक्विटी के शेयर्स यहाँ पे ये दिख रहे हैं ग्यारह मिलियन छः six lakh eighty two thousand rupees ऐसे करके एटी टू थाउजेंड शेयर्स, इतने नंबर ऑफ शेयर्स हैं हमारे, तो इतने लिस्ट होने वाले हैं अभी। तो उसके बाद देखिए इसमें जो लॉट साइज़ था वो थर्टी फाइव शेयर्स का इसमें दिया गया था और उसके बाद जो मैक्सिमम मैक्सिमम शेयर्स आपको मिलेंगे वो चार सौ पचपन शेयर्स मिलेंगे और टोटल आपका इन्वेस्टमेंट आता था fourteen thousand eight seventy five और मैक्सिमम आपका अमाउंट आता था नाइनटीन ये one lakh ninety three thousand, मतलब दो लाख के आसपास में इसका आपका टोटल मैक्सिमम अलॉटमेंट था यहाँ पे। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि ये देखिए बीस जुलाई को ये बीस जुलाई को इसका अलॉटमेंट, बेसिस ऑफ अलॉटमेंट हुआ। मतलब यहाँ पे क्या होता है, ये बेसिस ऑफ अलॉटमेंट हम लोग बोलते हैं कि उस दिन अलॉटमेंट का प्रोसेस स्टार्ट होता है, ठीक है। ट्वेंटियथ जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी को इसमें बिड चलाया गया है और उसके बाद इसका अलॉटमेंट का प्रोसेस स्टार्ट हुआ है। उसके बाद जिसको अलॉटमेंट नहीं हुआ है उसका रिफंड हो गया है ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को उसका रिफंड भी हो गया है। उसके बाद क्रेडिट टू डीमेट अकाउंट, अब देखिए अब जिसका रिफंड नहीं हुआ है इसका मतलब उसको अलॉट हो गया है, तो अलॉट हो गया है तो ट्वेंटी सेकेंड जुलाई को उसको उसके डीमेट अकाउंट में आ गया है, क्रेडिट हो गया है। उसके बाद लिस्टिंग डेट तेईस जुलाई को है, मतलब कि आज जाके ये तेईस जुलाई को ये लिस्ट होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं दो चीज़ें आपको बताऊंगा जो कि आपको इसमें नहीं पता रहेगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक चीज़ होता है जिसको हम लोग कोष्टक रेट बोलते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आप लोगों ने बहुत मतलब कम ही सुना होगा। तो कोष्टक rate is the premium one gets by Selling his or IPO application to the someone else even before allotment of listing of the shares. तो देखिए कोष्टक रेट क्या होता है कि जब जब डब्बा मार्केट में डब्बा मार्केट में आप लोग सेलिंग करने जाते हैं, मान लीजिए आपको अलॉटमेंट हो, हो गया, ठीक है, अभी अलॉटमेंट 22 तारीख को अलॉटमेंट हो गया, तो आपको पता चल गया कि मुझे अलॉट हुआ है और लिस्टिंग होने वाला है 23 तारीख को, ठीक है। तो 22 तारीख को अगर कोई और रहेगा वो बोलेगा कि मुझे ये चीज़ चाहिए, मतलब कि ग्रे ग्रे, ग्रे मार्केट से इसको बेचा जाएगा। हालांकि मार्केट ओपन नहीं हुआ है इसलिए इसको डब्बा मार्केट बोलते हैं और डब्बा मार्केट में इसको बेचा जाएगा। तो वो डिमांड करेगा कि मुझे थाउजेंड का प्रीमियम चाहिए, मुझे थाउजेंड रुपीज़ चाहिए एक शेयर्स पे, मतलब कि एक अलॉटमेंट, एक अलॉटेड शेयर पे। तो उसी को हम लोग कोष्टक रेट बोलते हैं। जितना प्रीमियम ज़्यादा रहेगा उतना वो सेल करने वाले को फ़ायदा होगा और बाई करने वाले को उतना ही ज़्यादा नुकसान होगा। लेकिन लेकिन इसमें क्या होता है, बाई करने वाला अपना रिस्क देखता है कि अगर मान लीजिए कल को जाके और ये प्रीमियम पे ओपन होता है, मतलब कि hundred percent premium, two hundred percent premium पे ओपन होता है, जैसा कि आईआरसीटीसी में हुआ था, आपने देखा था बम्पर अलॉटमेंट हुआ था, बम्पर लिस्टिंग भी हुआ था उसका। तो उसमें कोष्टक रेट वालों ने, मतलब जिसने भी बेचा था उसको लॉस हो गया और जिसने बाई किया था हाई प्रीमियम पे उसको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ पे कोष्टक रेट यही होता है कि प्रीमियम जितना मिलता है, मतलब मैं अगर सेल कर रहा हूँ लिस्टिंग से पहले, मुझे अलॉट हो गया है और मैं सेल कर रहा हूँ लिस्टिंग से पहले, तो मुझे कितना प्रीमियम मिलेगा उसको हम लोग कोष्टक रेट बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोग ग्रे मार्केट में देखते हैं कि इन सब का प्रीमियम कितना चल रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रीमियम दिखाएगा, ये हमारा प्रीमियम है कोष्टक रेट का, और यहाँ पे जो Rossari Biotech IPO का है, यहाँ पे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सामने सामने ग्रे मार्केट प्रीमियम है। तो ग्रे मार्केट प्रीमियम यहाँ पे डिफाइन किया गया है। ये देखिए टुडे ये 175 से 180 के प्रीमियम पे चल रहा है और कल भी ये 175 180 के प्रीमियम के ऊपर ही खुलेगा, क्योंकि ग्रे मार्केट ही डिसाइड करता है कि कितना ऊपर जाएगा। देखिए ग्रे मार्केट और ये जो डब्बा मार्केट है उसमें वॉल्यूम ज़्यादा होता है, उसमें वॉल्यूम ज़्यादा, हालांकि ये उतना मतलब कि ये लीगल नहीं है, लीगल तरीके से नहीं है, लेकिन इसमें ज़्यादा वॉल्यूम होता है। तो ये देखिए ग्रे मार्केट में इसका 175 का प्रीमियम चल रहा है और यहाँ पे जो कोष्टक रेट है वो थाउजेंड रुपीज़ का दिखा रहा है। मतलब अगर आज मुझे अलॉटमेंट हो गया है और मैं अगर बेचना चाह रहा हूँ इसको तो वो थाउजेंड रुपीज़ में बिकेगा। और देखिए सब्जेक्ट टू सौदा, सौदा मतलब कि मिनिमम आपको कितने का करना है, मिनिमम पाँच हज़ार का इसमें आपको सौदा करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब कि पाँच अलॉटमेंट आपको करना पड़ेगा, ठीक है। हज़ार रुपये का आपको एक मिलेगा शेयर और यहाँ पे पाँच शेयर्स आपको बेचने पड़ेंगे, तब जाके आपका पाँच हज़ार का टोटल प्रीमियम होगा। देखिए इक्कीस जुलाई तक, इक्कीस जुलाई तक ये वन सिक्सटी और वन सिक्सटी फाइव के आसपास में चल रहा था और कॉस्टक रेट सेम था यहाँ पे थाउजेंड रुपीज़ और वही था यहाँ पे सौदा रेट पाँच हज़ार का था।
20 तारीख को आप देखने जाएँ यहाँ पे 20 जुलाई को तो 160 से 165 के बीच में था, वही सेम था, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और एक एक डेट यहाँ पे डिक्रीज़ करते जाएंगे आप तो आपको यहाँ पे ये प्रीमियम दिखता जाएगा। और देखिए डायरेक्टली 125 से 175, 175 हो गया है यहाँ पे। ये चार मतलब कि 15 तारीख से लेके 21 तारीख, मतलब वन वीक के बीच में ये कम से कम पचास रुपये बढ़ा है यहाँ पे प्रीमियम। और ग्रे मार्केट का प्रीमियम बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे डिफाइन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे सौदा रेट भी ये देखिए, कोष्टक रेट भी 800 से ये हज़ार रुपये हो गया है अभी, तो दोनों ही बढ़ रहा है। इसका मतलब, इसका मतलब आपको ये जानना है कि यहाँ पे डिमांड बढ़ रहा है। अगर डिमांड यहाँ पे बढ़ेगा इसका तो आपका प्रीमियम बढ़ता ही बढ़ता है। तो यहाँ पे इसका डिमांड बढ़ रहा है, इसके चलते इसका प्रीमियम बढ़ते जा रहा है। तो अगर देखिए कल तो मार्केट में इसका मेरे हिसाब से ये फोर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट का ये लिस्टिंग गेन दे सकता है आपको, और फोर्टी परसेंट का लिस्टिंग गेन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि ये दे सकता है आपको। तो ये देखने के लिए, वीडियो देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। और Intangers India के चैनल को आप लोग एक बार विज़िट कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो डाले हुए हैं, आप लोग देख लीजिए उसको, और जो भी अच्छा लगे वीडियो उस पर आप लोग कमेंट करके और मुझे प्रोत्साहित कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।